आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, हमें यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा है, maximum number of covalent bonds found by N and P are. तो यहाँ पर मुझे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, जो मेरा maximum number of covalent bonds found by N and P. तो कोवेलेंट बॉन्ड्स मेरा क्या होता है, कोवेलेंट बॉन्ड्स। तो यहाँ पर जो मेरा कोवेलेंट बॉन्ड्स होता है ये मेरा किससे बनता है, sharing of, sharing of electrons. तो यहाँ पर जो मेरा शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है इसके लिए मेरा क्या होता है, कोवेलेंट बॉन्ड्स फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर जो मेरा NITROGEN है, NITROGEN का एटॉमिक नंबर कितना होता है, सेवन। तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, one S two, two S two, two P three. और इसका जो आउटर सेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो मेरा क्या होता है, टू वन फाइव। तो इसके पास इसको ऑक्टेट को गेन करने के लिए इसके पास कितना इलेक्ट्रॉन होना होगा, इसके पास थ्री इलेक्ट्रॉन चाहिए इसको, इसका ऑक्टेट को फुलफिल करने के लिए। लेकिन इसके यहाँ पर जो मेरा थ्री इसका चाहिए तो यहाँ पर मेरा इसका कोवेलेंट, कोवेलेंट बॉन्ड कितना होगा, थ्री होगा। तो यहाँ पर मेरा NITROGEN का क्या होता है, थ्री होता है। और यहाँ पर जो मेरा फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस का कितना होता है, फिफ्टीन। तो इसका जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो मेरा क्या होता है, यहाँ पर neon ten, three S two, three P three. और इसके पास क्या होता है, थ्री डी का जो वैकेंट ऑर्बिटल होता है, इसके वजह से क्या होता है, इसका जो कॉन्फ़िगरेशन होता है टू एट एंड फाइव। तो यहाँ पर मेरा क्या है, वैकेंट डी ऑर्बिटल है, इसके वजह से क्या होता है, इसका जो फाइव इलेक्ट्रॉन होता है, इसका जो मेरा वैलेंसी होता है, इसका वैलेंसी चेंज होके फाइव हो जाता है। तो यहाँ पर मेरा फाइव बॉन्ड ये मेरा क्या कर सकता है, फॉर्म कर सकता है। लाइक अगर मैं पी सी एल फाइव का एग्जाम्पल लूँ तो यहाँ पर जो मेरा पी है, पी कितना कितना बॉन्ड फॉर्मेशन कर रहा है इसके क्लोरीन के साथ, पांच बॉन्ड फॉर्मेशन कर रहा है। तो यहाँ पर मेरा मैक्सिमम नंबर पूछा था, तो यहाँ पर मेरा क्या होगा, फॉस्फोरस का क्या होगा, फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पर मेरा फॉस्फोरस का फाइव और NITROGEN का थ्री एंड फॉस्फोरस का फाइव। तो ऑप्शन नंबर वन में जो है मेरा यहाँ पर थ्री एंड फाइव, तो आंसर होगा option number one. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।